नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। यह बात आपको बहुत ही अच्छे से पता है कि आजकल घर बनाने का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो स्क्वायर फीट में स्लैब यानी कि छत को माप कर लिया जाता है। और आजकल घर को एक अच्छा लुक देने के लिए यानी कि घर की खूबसूरती बढ़ाने के लिए टेढ़ी-मेढ़ी छत बनाई जाती है, जिससे स्लैब यानी कि छत के चारों तरफ जो पैरापेट वाल होती है उस पर डिजाइन बनाकर हम घर को एक अच्छा लुक दे सकें। टेढ़ी-मेढ़ी छत को मापना नॉर्मल छत के मापने से थोड़ा ज़्यादा डिफिकल्ट है, बट यदि आप एक बार पूरा वीडियो देख लेंगे तो आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी छत को मापकर कांट्रेक्टर का पेमेंट करना सिखाएंगे जो कि 6 पॉइंट पर टेढ़ी मेढ़ी हुई है। सबसे पहले आप इस स्लैब को देखिए और देखने के बाद आप डिसाइड करिए कि क्या आप इस स्लैब को मापकर कांट्रेक्टर का पेमेंट स्क्वायर फीट में कर सकते हैं। स्लैब को यदि आप पीछे से देखेंगे तो स्लैब पीछे बिल्कुल सीधी है, बट यदि आप आगे से देखेंगे तो आप देख सकते हैं स्लैब सबसे पहले इस कॉर्नर पर मुड़ी है, उसके बाद आप देख सकते हैं ये सेकंड कॉर्नर है। नेक्स्ट आप देख सकते हैं कि स्लैब कम से कम 4 फीट बाहर निकली। बाहर निकलने के बाद भी आप देख सकते हैं कि कॉर्नर पर 2 जगह मुड़ी है। उसके बाद भी आप लास्ट पॉइंट पर देख सकते हैं कि लास्ट पॉइंट पर भी स्लैब को 2 जगह मोड़कर डिजाइन बनाई गई है। और यदि हम इस वीडियो की बात करें तो यह वीडियो पूरा प्रैक्टिकल होगा। आपको प्रैक्टिकल तरीके से हम बताएंगे कि how to calculate slab area for contractor payment, यानी कि छत को मापकर ठेकेदार का पेमेंट कैसे करते हैं। तो छत को मापने के लिए आपके पास एक बड़ा टेप होना चाहिए। तो यहाँ पर हमारे पास 100 फीट को मापने वाला टेप है। तो चलिए सबसे पहले हम छत की लंबाई माप लेते हैं। आप देख सकते हैं कि हमने छत की लंबाई की डायरेक्शन में टेप लगा रखा है। टेप लगाने के बाद चलिए हम आपको दिखा देते हैं कि छत की टोटल लंबाई कितनी है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि छत की जो टोटल लंबाई है 41 फीट है, यानी कि 41 फीट है। और यहाँ पर भी हमने छत का एक स्केच बना रखा है और छत की यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी हमने यहाँ पर मापी है। तो चलिए हम यहाँ पर 41 फीट लिख लेते हैं। आप देख सकते हैं कि आपकी जो छत है कुछ इसी तरीके से मुड़ी हुई है। तो वीडियो पूरा देख लीजिएगा तो आपकी समझ में आ जाएगा कि इस तरह की मुड़ी छत को किस तरीके से मापते हैं। छत की लंबाई मापने के बाद चलिए हम छत की चौड़ाई मापते हैं। तो छत की चौड़ाई मापने के लिए यहाँ पर आपको समझना होगा कि हम इस छत को 2 पार्ट पर मापेंगे। तो यदि हम फर्स्ट पार्ट की बात करें तो सबसे पहले हम केवल इतने पार्ट को माप रहे हैं, ठीक है। आप ये आगे वाले पार्ट को भूल जाइए, अभी केवल आपको सबसे पहले इस फर्स्ट वाले पार्ट को मापना है, यानी कि टोटल ये वाला एरिया, क्योंकि ये जो हमारी स्लैब है इस डायरेक्शन में बिल्कुल सीधी है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसी पार्ट को मापेंगे। तो फर्स्ट पार्ट में हम यहाँ से लेकर यहाँ तक की स्लैब की दूरी माप लेंगे।
तो Slab की चौड़ाई आप देख सकते हैं कि 17 फीट यानी कि 17 फीट है। तो Slab की चौड़ाई मापने के बाद 17 फीट आया यानी कि 17 फीट आ गया। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो Slab की दूरी है वो 17 फीट यानी कि 17 फीट है। अब यहाँ पर आपको एक डाउट होगा कि हमने Slab की जो चौड़ाई है यहाँ तक मापी है, तो यहाँ तक मापने के बाद ये वाला एरिया, ये वाला एरिया, ये वाला एरिया, ये वाला एरिया, यानी कि जहाँ पर Slab नहीं पड़ी है उसको भी हमने माप लिया है। तो सबसे पहले हम Slab के फर्स्ट पार्ट को पूरा माप लेंगे और मापने के बाद जहां पर Slab नहीं पड़ी है, जैसे यहाँ, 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 इन चारों को हम माइनस करेंगे। माइनस कैसे करेंगे वीडियो में हम आपको आगे बताएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम Slab के फर्स्ट पार्ट का एरिया निकालते हैं यानी कि क्षेत्रफल निकालते हैं। तो एरिया निकालने का फॉर्मूला लंबाई इंटू चौड़ाई होता है यानी कि लेंथ इंटू विड्थ। तो Slab की जो लंबाई है आप देख सकते हैं कि 41 फीट है, तो हम यहाँ पर 41 लिख लेते हैं। 41 इंटू Slab की विड्थ यानी कि Slab की चौड़ाई, तो हमने गुणा कर ली। तो Slab के चौड़ाई की बात करें तो आप देख सकते हैं कि 17 फीट यानी कि 17 फीट हमने माप रखा है। तो चलिए हम यहाँ पर 17 यानी कि 17 लिख लेते हैं। तो चलिए इन दोनों का गुणा करके हम सॉल्व करके देखते हैं कि Slab के फर्स्ट पार्ट का टोटल एरिया कितना है। गुणा करने के बाद आप देख सकते हैं कि Slab के जो फर्स्ट पार्ट का एरिया यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो टोटल एरिया है वो 697 स्क्वायर फीट है यानी कि 697 स्क्वायर फीट है। तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं 697 स्क्वायर फीट। तो Slab के केवल इतने पार्ट का जो एरिया है 697 स्क्वायर फीट है। बट इस 697 स्क्वायर फीट में आप देख सकते हैं कि ये वाला एरिया यानी कि जहां पर Slab नहीं पड़ी थी उसको भी हमने माप रखा है। तो 1 2 3 4, तो ये चार पार्ट हमें माइनस करने होंगे। तो चलिए Slab के टोटल एरिया में जहां पर Slab नहीं पड़ी है इसको हम माइनस करते हैं। तो सबसे पहले यदि हम इस कॉर्नर की बात करें तो आप देख सकते हैं कि Slab के इस कॉर्नर पर Slab नहीं पड़ी है, तो आपको केवल इतने पार्ट का एरिया निकालना पड़ेगा। तो एरिया निकालने के लिए Slab जितना आगे निकली है और इसके साथ साथ डिजाइन जितने एरिया में बनी है उसका आप गुणा कर देंगे। तो यहाँ किनारे पर आप देख सकते हैं कि 14 इंच Slab को कुछ इस तरीके से बनाने के बाद 5 इंच आगे Slab निकली है। तो 14 इंच गुणे 5 इंच यदि हम कर देंगे तो हमें ये वाला एरिया स्क्वायर इंच में पता चल जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पर लिख देते हैं 14 इंच इंटू 5 इंच। 14 इंच आप देख सकते हैं यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी है और 5 इंच Slab को आगे निकाला गया है। तो इन दोनों का गुणा करने के बाद इतना एरिया हमें पता चल जाएगा। आप यहाँ पर एक चीज नोटिस कर लीजिएगा कि इसको हम स्क्वायर इंच में निकाल रहे हैं। स्क्वायर इंच में निकालने के बाद इसको आपको स्क्वायर फीट में कन्वर्ट करना होगा, क्योंकि आपकी जो मेन वैल्यू है वो स्क्वायर फीट में है, इसलिए यह वैल्यू भी आपको स्क्वायर इंच से स्क्वायर फीट में कन्वर्ट करनी होगी। गुणा करने के बाद आप देख सकते हैं कि 70 स्क्वायर इंच आया।
ये हमारा 70 स्क्वायर इंच हो गया। और यदि हम सेकंड डिडक्शन की बात करें तो आप देख सकते हैं कि 9 बाई 5 इंच में यहाँ पर स्लैब नहीं बनी है। और फर्स्ट पार्ट को मापते समय हमने इस एरिया को कैलकुलेट कर लिया था, इसलिए अब हमें यह एरिया माइनस करना पड़ेगा। तो केवल इतना एरिया निकालने के लिए आपको लंबाई इंटू चौड़ाई से गुणा करना पड़ेगा, तो आपको केवल इतना एरिया पता चल जाएगा। तो यदि हम लंबाई की बात करें तो 9 इंच है, तो हम यहाँ पर 9 इंच लिख लेते हैं इंटू, यदि हम चौड़ाई की बात करें तो 5 इंच है, तो यहाँ पर हम 5 इंच कर लेते हैं। गुणा करने के बाद आप देख सकते हैं कि 45 स्क्वायर इंच आ गया, यानी कि 45 स्क्वायर इंच। तो हम यहाँ पर 45 स्क्वायर इंच लिख लेंगे। तो इन दोनों का आपने निकालना सीख लिया। ठीक इसी तरह से आप देख सकते हैं कि जो वैल्यू यहाँ पर है वही वैल्यू इस कॉर्नर पर है, और जितना स्क्वायर फीट कैलकुलेट करने के बाद यहाँ आया था उतना यहाँ पर आएगा, क्योंकि इन दोनों की वैल्यू समान है। ठीक है, तो इसका एरिया निकालकर हमने यहाँ पर रख दिया, ये दोनों सेम है इसलिए सेम वैल्यू आएगी। और इसका एरिया हमने यहाँ पर निकाला, इन दोनों की वैल्यू सेम है तो यहाँ पर सेम वैल्यू आई है। तो जहाँ पर स्लैब नहीं पड़ी है इन सभी एरिया को निकालने के बाद सभी वैल्यू को आपको स्क्वायर फीट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर जितनी भी वैल्यू हमने निकाली है स्क्वायर इंच में निकाली है। तो 70 स्क्वायर इंच को स्क्वायर फीट में कन्वर्ट करने के लिए स्क्वायर इंच डिवाइड बाई 144, यानी कि किसी भी स्क्वायर इंच की वैल्यू में यदि आप 144 से भाग दे देंगे तो वो वैल्यू जो है स्क्वायर फीट में कन्वर्ट हो जाएगी। तो चलिए इसी फॉर्मूले पर इन सभी को रखकर सॉल्व कर लेते हैं। तो 70 डिवाइड बाई 144 सॉल्व करने के बाद आप देख सकते हैं कि 0.4861 स्क्वायर फीट आ गया। 0.4861 स्क्वायर फीट आ गया। इसी तरीके से हम इसको सॉल्व कर लेंगे। 45 square inch divide by 144 solve करने के बाद आप देख सकते हैं कि 0.3125 स्क्वायर फीट आ गया। अब यदि आप इसको कन्वर्ट करेंगे तो सेम इतना ही आएगा, और यदि आप इसको कन्वर्ट करेंगे तो सेम इतना ही आएगा। तो इसको सॉल्व करने के बाद इतना ही आएगा। तो चलिए हम इतना ही इसमें जोड़ लेते हैं। तो 0.4861, ठीक है, प्लस सेकेंड वाले को सॉल्व करने के बाद 0.3125 आएगा। तो चलिए हम इतना ही जोड़ लेते हैं फिर से। तो चलिए इन दोनों को अब हम जोड़ लेते हैं। जोड़ने के बाद आप देख सकते हैं कि 0.9722 स्क्वायर फीट आ गया। इसी तरीके से हम इन दोनों को भी जोड़ लेंगे। जोड़ने के बाद आप देख सकते हैं इन दोनों को जोड़ने के बाद 0.6250 स्क्वायर फीट आ गया। अब आपको इन दोनों को जोड़ लेना है। इन दोनों को जोड़ने के बाद आपको पता चल जाएगा कि स्लैब के फर्स्ट पार्ट में फर्स्ट पार्ट में 1 2 3 4 चार जगह पर जहां पर स्लैब नहीं पड़ी है वो टोटल कितना एरिया होता है। दोनों को ऐड करने के बाद आप देख सकते हैं कि 1.5972 स्क्वायर फीट आ गया। यानी कि इन चारों एरिया में जहां पर स्लैब नहीं पड़ी है उसका टोटल एरिया जो है 1.5972 स्क्वायर फीट हुआ। तो फर्स्ट पार्ट के टोटल स्लैब में जितने एरिया में स्लैब नहीं पड़ा है हम वो एरिया माइनस कर देंगे। तो यहाँ पर स्लैब का जो टोटल एरिया था 697 स्क्वायर फीट था। तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं 697 स्क्वायर फीट माइनस जितने एरिया में स्लैब नहीं पड़ी है उसका स्क्वायर फीट निकालने के बाद आप देख सकते हैं कि 1.5972 स्क्वायर फीट आया। तो इसको हम माइनस कर देंगे 1.5972 स्क्वायर फीट। तो चलिए अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। निकालने के बाद आप देख सकते हैं कि टोटल 695.40 स्क्वायर फीट आ गया। यानी कि स्लैब के फर्स्ट पार्ट का जो टोटल एरिया हुआ 695.40 स्क्वायर फीट हो गया। तो स्लैब के फर्स्ट पार्ट का एरिया निकालने के बाद चलिए हम स्लैब के सेकंड पार्ट का एरिया निकालते हैं। ये हमारा स्लैब का सेकंड पार्ट है। स्लैब का इतना एरिया हमने ऑलरेडी निकाल रखा है। अब हम इस सेकंड पार्ट का एरिया निकाल कर दोनों को जोड़ लेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि इस टेढ़ी मेढ़ी स्लैब को मापने के बाद टोटल कितना स्क्वायर फीट हो गया। तो सेकंड पार्ट को मापने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी मापनी है। तो हमने यहाँ पर टेप लगा लिया है। चलिए आपको दिखा देते हैं कि यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी कितनी है। तो टोटल लंबाई की बात करें तो आप देख सकते हैं कि 21 फीट है। तो चलिए हम यहाँ पर 21 फीट लिख लेते हैं। आप एक बार फिर से देख लीजिए कि यहाँ पर स्लैब की जो टोटल दूरी है, सेकेंड पार्ट वाले स्लैब की जो टोटल दूरी है वो 21 फीट है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी मापने के बाद सेकेंड स्टेप में आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक की टोटल दूरी मापनी है। तो चलिए हम यहाँ से लेकर यहाँ तक का टेप लगा लेते हैं। तो टेप लगाने के बाद आप देख सकते हैं कि स्लैब जो बाहर निकली हुई है, यानी कि सेकंड पार्ट की जो स्लैब है उसकी जो टोटल डिस्टेंस है सामने वाली वो 4 फीट है, यानी कि 4 फीट है। तो चलिए हम यहाँ पर 4 फीट लिख देते हैं। तो इन दोनों का गुणा करने के बाद आप देख सकते हैं कि हमें केवल और केवल इतने एरिया का क्षेत्रफल मिल जाएगा। आप देख सकते हैं कि इसमें जो है, जो अभी हम क्षेत्रफल निकालेंगे इसमें ये वाला एरिया भी कैलकुलेट है और इस एरिया में आपकी स्लैब नहीं पड़ी है, यानी कि सेकंड पार्ट में आप देख सकते हैं कि दोनों किनारों पर स्लैब नहीं पड़ी है। तो मेजरमेंट करते समय इस एरिया को भी आप माप रहे हैं, बट पूरा मापने के बाद आपको ये वाला एरिया माइनस भी करना पड़ेगा, तभी इस टेढ़े मेढ़े स्लैब का टोटल एरिया आपको मिलेगा। तो गुणा करने के बाद आप देख सकते हैं कि 84 स्क्वायर फीट आ गया। तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं कि 84 स्क्वायर फीट। तो इस स्लैब का टोटल एरिया निकालने के बाद कॉर्नर पर आप देख सकते हैं कि दो जगह स्लैब नहीं पड़ी है, इस एरिया को माइनस करना पड़ेगा। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक की यदि हम डिस्टेंस की बात करें तो 20 इंच है।
इस डिस्टेंस को आपको इंच में मापना है, ठीक है, क्योंकि ये इतना ज़्यादा नहीं है कि आप इसको शुद्ध तरीके से फीट में माप सकें। तो इंच में आप माप लीजिए, उसके बाद आप इसको स्क्वायर फीट में कन्वर्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी 20 इंच हमने माप रखी है। तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं 20 इंच। स्लैब जितनी बाहर निकली है उसकी डिस्टेंस 5 इंच है, तो गुणे हम 5 इंच कर देंगे। तो चलिए अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि 100 स्क्वायर इंच आ गया। आप ध्यान रखिएगा कि यह वैल्यू स्क्वायर इंच में है, इसको आपको स्क्वायर फीट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो 100 स्क्वायर इंच हो गया। इसी तरीके से यदि आप इस सेकंड पार्ट का निकालेंगे तो इसका भी 100 स्क्वायर इंच आएगा, क्योंकि इसकी लंबाई और चौड़ाई, इसकी लंबाई चौड़ाई एक समान है। तो हमने यहाँ पर सॉल्व करके 100 स्क्वायर इंच लिख लिया। अब स्क्वायर इंच को आपको स्क्वायर फीट में कन्वर्ट करना है, तो स्क्वायर इंच को स्क्वायर फीट में कन्वर्ट करने के लिए आपको स्क्वायर इंच डिवाइड बाई 144। तो चलिए अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। 100 square inch divide by 144। Solve करने के बाद आप देख सकते हैं कि 0.944 स्क्वायर फीट आ गया। तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं 0.6944 स्क्वायर फीट। इसी तरीके से यदि आप इसको सॉल्व करेंगे तो भी इतना ही आएगा। तो चलिए हम यहाँ पर प्लस करके इतना ही लिख लेते हैं 0.6944, क्योंकि ये दोनों वैल्यू बराबर हैं तो आपने इसको सॉल्व किया तो इतना है, तो इसको भी सॉल्व करने के बाद इतना ही आएगा। इन दोनों को जोड़ने के बाद आप देख सकते हैं कि 1.3888 स्क्वायर फीट आ गया। नेक्स्ट स्टेप में सेकेंड पार्ट का आपने जो टोटल एरिया निकाल रखा था, जिसमें ये वाला भी पार्ट ऐड था, तो पूरे एरिया में से इन दोनों पार्ट का एरिया आपको माइनस कर देना पड़ेगा। तो चलिए हम माइनस कर लेते हैं। टोटल एरिया हमने 84 स्क्वायर फीट निकाला था, तो 84 स्क्वायर फीट में आपको 1.388 स्क्वायर फीट माइनस कर देना है, 1.3888 स्क्वायर फीट। सॉल्व करने के बाद आप देख सकते हैं कि 82.6120 स्क्वायर फीट आ गया। तो इस सेकेंड पार्ट का जो एक्चुअल एरिया है, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर ये जिस तरीके से मुड़ी है, इस तरीके का यदि आप एरिया निकालेंगे तो 82.6120 स्क्वायर फीट आएगा। तो चलिए अब हम स्लैब का टोटल एरिया निकाल लेते हैं, यानी कि स्लैब का टोटल एरिया। तो टेढ़ी-मेढ़ी स्लैब का टोटल एरिया निकालने का फॉर्मूला होता है first part plus second part. आपने जितने पार्ट में स्लैब का एरिया निकाल रखा है, क्योंकि स्लैब ये ज़्यादा भागों में मुड़ी है तो आपको ज़्यादा पार्ट बनाने होते हैं। तो फर्स्ट पार्ट आप देख सकते हैं कि हमने 695.40 स्क्वायर फीट निकाला था, तो इसको हम लिख लेते हैं 40 स्क्वायर फीट ये हमारा फर्स्ट पार्ट हो गया। प्लस सेकेंड पार्ट की बात करें तो आप देख सकते हैं कि 82.6120 स्क्वायर फीट, यानी कि इस वाले पार्ट का 82.6120 स्क्वायर फीट। तो चलिए अब हम इन दोनों को ऐड करके देखते हैं कि टोटल स्लैब कितने स्क्वायर फीट की है। तो टोटल ऐड करने के बाद आप देख सकते हैं कि 778.0120 यानी कि अप्रॉक्स 778 स्क्वायर फीट है। तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं 778 स्क्वायर फीट की आपकी स्लैब हो गई। यानी कि इस टेढ़ी मेढ़ी स्लैब को मापने के बाद जो टोटल एरिया आया वो 778 स्क्वायर फीट आ गया। तो पूरे स्लैब का एरिया निकालने के बाद नेक्स्ट स्टेप में आपको लेबर का रेट निकालना होता है। लेबर का रेट निकालने का formula area into per square feet slab बनाने का रेट। तो स्लैब का टोटल एरिया 778 स्क्वायर फीट है। तो चलिए यहां पर हम लिख लेते हैं कि 778 स्क्वायर फीट इंटू इस स्लैब को बनाने का जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, ठेका हुआ था, 45 स्क्वायर फीट के हिसाब से हुआ था। 45 स्क्वायर फीट केवल लेबर का चार्ज है, जिसमें लेबर शटरिंग करेगा, स्टील लगाएगा और स्लैब की ढलाई करेगा, और स्लैब मजबूत होने के बाद शटरिंग को निकाल कर ले भी जाएगा। ठीक है, इतना करने का जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ था 45 स्क्वायर फीट के हिसाब से हुआ था। तो चलिए हम यहाँ पर 45 से गुणा कर देते हैं। गुणा करने के बाद मेरे प्यारे दोस्तों आपको ये पता चल जाएगा कि 778 यानी कि 778 स्क्वायर फीट स्लैब ढलाई का टोटल कितना पैसा हो गया। टोटल करने के बाद आप देख सकते हैं कि लेबर रेट 35,010 रुपये हो गया, यानी कि 35,010 रुपये। तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं 35,010 रुपये। तो स्लैब का टोटल एरिया निकालने के बाद आपके एरिया में स्लैब ढलाई का जो रेट है, जितने में आपने कॉन्ट्रैक्ट दिया हुआ है उतने से आप गुणा करेंगे। और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से जरूर बताइए कि आपके एरिया में स्लैब ढलाई का क्या रेट चल रहा है। अभी के लिए बस इतना ही। उम्मीद आपसे यही है कि आप वीडियो को लाइक कर देंगे और शेयर भी कर देंगे। अपना ख्याल रखिए और अपने मम्मी पापा का अपने से भी ज़्यादा ख्याल रखिए। इसी भाव के साथ आप सभी से विदा लेते हैं। धन्यवाद।